हेलो नमस्कार, जय हिंद प्यारे साथियों। देखिए, nato को लेकर एक बहुत बड़ा विवाद फिर से सामने आया है और वो विवाद जो है वो हो सकता है कि World War 3 में भी कन्वर्ट हो जाए, इतना बड़ा विवाद हो रहा है। अब अब क्या हो रहा है, जब आप यूरोप में जाएंगे तो यूरोप में एक देश है Finland. Finland ये बाल्टिक सागर के पास में ही पड़ता है। ये नॉर्वे, स्वीडन और Finland ये पास में ही पड़ते हैं। एस्टोनिया, लातविया, लिथुआनिया, बेलारूस है, पोलैंड है, ये सब देश पास में पड़ते हैं। यहीं पर है रसिया यानी रूस। अब देखिए, इसने डिसाइड किया है, Finland ने, इसने डिक्लेयर कर दिया है, इसने सदस्यता ज्वाइन कर ली है। किसकी? nato की सदस्यता इसने ज्वाइन कर ली है, nato की सदस्यता। और इसकी सीमा देखिए, ये पूरी की पूरी सीमा ये किससे लगी हुई है? रूस से इसकी सीमा लगी हुई है। रियलिटी में ये जो Finland देश है ना, ये 1991 में, 1991 में रूस से ही अलग हुआ था, टूटकर अलग हुआ था। टोटल रूस से 14 देश टूटे थे, 15 देशों में बट गया था। और रूस का जो पुराना नाम था वो यूएसएसआर हुआ करता था, Union of Soviet Socialistic Republic हुआ करता था। तो यूएसएसआर टोटल 15 देशों में बट गया, जिसमें से ये सारे देश जो आपको दिख रहे हैं ना नजदीक के, ये हो गया आपका Finland हो गया, एस्टोनिया, लातविया, लिथुआनिया, यहाँ पर बेलारूस हो गया, और भी बहुत सारे देश हैं, ठीक है, कजाकिस्तान वगैरह, ये सब रूस से अलग हुए हैं। यानी रूस आज भी दुनिया का सबसे बड़ा देश है और 1991 से पहले तो ये और भी बहुत बड़ा देश हुआ करता था। अब क्या हुआ है, अब ये nato क्या चीज है? एक्चुअली nato है ना, ये अमेरिका, अमेरिका के द्वारा बनाया गया एक संगठन है। अमेरिका ने क्या किया था, जब उन्नीस सौ, उन्नीस सौ छियालीस में, 1945 में जब first world, second world war खत्म हो गया तो पूरी दुनिया दो धड़ों में बट गई थी। कैसे? कुछ ऐसे देश थे जो रूस के, इसके अमेरिका के साथ थे, यूएसए के साथ, और कुछ ऐसे देश थे जो रूस के साथ थे। पूरी दुनिया दो धड़ों में बट गई थी और इन दोनों देशों के बीच में, यूएसए और रसिया के बीच में युद्ध शुरू हुआ था, जिसको हम कोल्ड वार के नाम से जानते हैं। कुछ देश रूस का साथ देने लगे थे, कुछ देश यूएसए का साथ देने लगे थे। इसीलिए यूएसए ने एक संगठन बनाया 1948 में, ये ये संगठन बनाने का इसने काम स्टार्ट किया और 1949 में इसने संगठन बनाया। संगठन का नाम था nato। Nato मतलब North Atlantic Treaty Organisation, USA के द्वारा बनाया गया था, यूएसए के द्वारा इसकी पहल की गई थी। इसमें टोटल आज के टाइम पर अभी प्रेजेंट में देखोगे तो 31 देश हैं। अब तक इसमें इसके जो मेंबर थे वो मात्र कितने थे? 30 देश थे। अब ये रहा Finland, तो Finland ने डिसाइड किया है कि हम भी nato का मेंबर, nato का मेंबर बन गए हैं ये। अब nato का मेंबर बन गए हैं मतलब ये बिल्कुल रूस से लगा हुआ है और यूएसए का साथ दे रहा है। यूएसए और रूस में बनती नहीं है, अभी भी आपस में इनमें बहुत ज्यादा मनमुटाव है, क्योंकि रूस अपने आप को महाशक्ति के रूप में दुनिया के सामने सिद्ध करना चाहता है और अमेरिका अपने आप को दुनिया के सामने महाशक्ति के रूप में सिद्ध करना चाहता है। अब ये छोटा सा देश है, ये इतने बड़े देश से देखिए पंगा ले बैठा है। यहां पर इसी nato को लेकर ही विवाद हुआ था यूक्रेन। देखो यूक्रेन आज भी युद्ध में है, रूस और यूक्रेन का आज भी युद्ध चल रहा है, अभी युद्ध खत्म नहीं हुआ है, एक साल से ज्यादा टाइम हो गया। यूक्रेन और रूस का युद्ध भी क्यों स्टार्ट हुआ था? nato को लेकर ही स्टार्ट हुआ था। ये देखिए अटलांटिक महासागर है, तो नॉर्थ अटलांटिक ट्रिटी ऑर्गेनाइजेशन यानी nato है ना, इसमें आपका यूएसए है, कनाडा इसका मेंबर है, ग्रीनलैंड है, आइसलैंड है, ठीक है, और इंग्लैंड है, फ्रांस है, यहां पर नॉर्वे है, और भी बहुत सारे यूरोप के देश हैं, तुर्की वगैरह। टोटल 31 देश अब हो चुके हैं और 31वां मेंबर जो बना है ना, 31वां मेंबर बना है, वो बना है आपका Finland. ये nato का 31वां मेंबर बन गया है, इसने डिसाइड किया है और इसने डिक्लेयर कर दिया है कि अब हम nato के मेंबर हैं। अब ये nato कैसी संगठन है? देखिए nato एक ऐसा संगठन है, इसमें क्या है कि अगर कोई भी देश किसी भी nato के मेंबर पर अटैक करता है, इन 31 देशों में से किसी भी देश पर कोई भी दुनिया का देश अटैक करेगा तो ये सब 31 के 31 देश उसके साथ लड़ेंगे, उसके अगेंस्ट में लड़ेंगे। मान लो भारत ने अटैक कर दिया Finland के ऊपर, सॉरी भारत ने अटैक कर दिया, आ, भारत ने अटैक कर दिया, ये रहा इंडिया, भारत ने अटैक कर दिया मान लो इंग्लैंड के ऊपर, इंग्लैंड भी nato का मेंबर है, तो याद रखना अकेला इंग्लैंड नहीं लड़ेगा भारत से, बल्कि ये 30 के 30 एक साथ लड़ेंगे। और Finland ने अपने आप को nato में शामिल कर लिया है, बिल्कुल रूस से इसकी सीमा लगी हुई है। अब रूस इसी चक्कर में तो किससे लड़ रहा था? यूक्रेन से, क्योंकि यूक्रेन भी रूस से ही टूटकर अलग हुआ था और Finland भी इससे टूटकर अलग हुआ है। अब देखने वाली बात होगी कि क्या रूस इसके ऊपर Finland के ऊपर अटैक करेगा। अगर रूस ने देखो Finland के ऊपर अटैक किया तो ये पूरे चांसेस हैं कि World War 3 होना भैया तय है। इधर देखिए यहां पर इजराइल है, छोटा सा देश, और इजराइल ने ईरान के ऊपर अटैक करने का घोषणा कर दिया कि हम ईरान के ऊपर आक्रमण करेंगे। इधर ये आपस में लड़े जा रहे हैं, इधर रूस और यूक्रेन का युद्ध चल ही रहा है ऑलरेडी। लेकिन आप सोचोगे कि क्या सर यूक्रेन nato का मेंबर है? यूक्रेन ने बस बताया था कि हम <laughs> nato की सदस्यता ग्रहण करने वाले हैं, लेकिन अभी इसने की नहीं है। अगर ये ग्रहण कर लेता है तो तो फिर यूक्रेन हो सकता है कि रसिया को वार रोकना पड़े, क्यों? वरना इसे फिर इन एक पूरे के पूरे 31 देशों के साथ एक साथ लड़ना पड़ेगा, ये सब देश अटैक करेंगे रसिया पर। हालांकि इनडायरेक्टली अभी भी ये पूरा का पूरा यूरोप और अमेरिका, कनाडा, ये सब देश यूक्रेन को सपोर्ट कर रहे हैं, यूक्रेन को हथियार दे रहे हैं, और तब ये छोटा सा देश इसने बड़े देश से लड़ पा रहा है, एक बहुत बड़ी महाशक्ति से लड़ पा रहा है यूक्रेन।
समझ में आ रहा है आपके? तो पूरा का पूरा जो विवाद खड़ा हुआ है यह nato की वजह से खड़ा हुआ है। इस nato को जान लेते हैं कि ये क्या है। इसका जो पूरा नाम है वो है नॉर्थ अटलांटिक ट्रिटी ऑर्गेनाइजेशन। ये एक संगठन है, ये एक मिलिट्री अलायंस है, मतलब ये सैन्य संगठन है। याद रखना, कभी nato के बारे में आपसे क्वेश्चन आ जाए किस प्रकार का संगठन है ये, तो ये सैन्य संगठन है, यानी ये एक मिलिट्री अलायंस है। ये साइन किया गया था, कब साइन किया गया था? 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को साइन किया गया था वॉशिंगटन डीसी में। अमेरिका इसका पहल करता था। और आप देख सकते हैं टोटल इसके सदस्य कितने हैं, अब सदस्य कितने हो चुके हैं, इसके सदस्य देशों की संख्या है कितनी, 31, 31 इसके सदस्य हैं। और इसका 31वां सदस्य कौन सा बन गया है? 31वां सदस्य बन गया है Finland. 31वां सदस्य बन गया है Finland, आज ही इसने डिक्लेयर किया है, ठीक है। तो nato की वजह से ही पूरा विवाद हो रहा है ये, ठीक है, क्योंकि ये सोचो 31 के 31 देश एक साथ लड़ेंगे फिर रूस के साथ, है ना। अगर इसने, रूस ने अगर Finland के ऊपर अटैक कर दिया तो ये देख सकते हैं आप कौन से देश ने कब nato की सदस्यता ग्रहण की है। सबसे पहले ये 12 देश थे, Belgium, Canada, Denmark, France, Iceland, Italy, Luxembourg, Netherland, Norway, पुर्तगाल, यूके और यूएस। यूके मतलब इंग्लैंड। इन 12 देशों ने मिलकर 1949 में स्थापना करी थी। धीरे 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 इससे देश जुड़ गए, जुड़ते गए। और इसका जो 30वां मेंबर था, याद रखना, वो नॉर्थ मैसिडोनिया था। नॉर्थ मैसिडोनिया ये 2020 में nato का मेंबर बना था और 31वां मेंबर बन गया है कौन सा? 31वां मेंबर बन गया है Finland. याद रखना Finland बन गया है। तो ये Finland के चक्कर में पूरी दुनिया में बड़ा विवाद फैला हुआ है, ठीक है। यहां पर ऑलरेडी देखिए, अगर वर्ल्ड के मैप में देखेंगे तो nato के सदस्य देश कितने हैं, ये सारे जो आपको दिख रहे हैं, देखिए ये रहा अमेरिका है, ठीक है, कनाडा है, ग्रीनलैंड है, आइसलैंड है, और ये रहा आपका नॉर्वे है। इसके अलावा यूरोप के इतने सारे देश, ये सभी nato के मेंबर हैं, याद रखिए। और अब इसने और ज्वाइन कर लिया, ये रहा Finland, ये Finland है जो दिखाई दे रहा है, इसने और ज्वाइन कर लिया। इन सब देशों के अगेंस्ट में एक ही देश लड़ रहा है, कौन सा? रसिया। तो पूरी दुनिया से लड़ रहा है, लगभग आधी दुनिया से लड़ रहा है ये अकेला देश, ठीक है। और रूस और यूक्रेन के बीच में ऑलरेडी युद्ध चल ही रहा है। तो भैया ऐसा ना हो कि रूस अगर Finland के ऊपर आक्रमण करता है तो समस्या ये बन जाएगी कि पूरे के पूरे 31 देश यानी लगभग आधी दुनिया अकेली अटैक करेगी रूस के ऊपर, हो सकता है फिर। हालांकि देखो इसमें अब भारत का क्या होगा, तो भारत है ना हमेशा से इसने नॉन अलायंस की नीति अपनाई है हमने, इसे बोलते हैं गुट निरपेक्ष नीति। ना तो हम यूएसए का पक्ष लेते हैं ना ही रसिया का पक्ष लेते हैं। हम कहते हैं भैया तुम दोनों लड़ो, जिसको लड़ना है वो लड़ो, हम अपना काम करेंगे, खाना पीना खा के मस्त सोएंगे, हम रील बनाएंगे, रील देखेंगे, ठीक है। चलिए, तो ऐसी वीडियोस आपके लिए चैनल पर आती रहेंगी, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। जय हिंद।